एक बार एक बच्ची अपने पिता के साथ खेल रही थी तबी कोई गर का दर्वाजा जोड़ जोड़ से पीटने लगा पिता ने जल्दी से दर्वाजा खोला तो बहुत पडोसन खड़ी थी पिता को देखते ही पडोसन चिलाने लगी वो गंदी गंदी बाते और गालिया देने लगी ये सब देखकर बच्ची को बहुत गुसा आ रहा था लेकिन वो हैरान थी कि उसके पिता चुपचाप खड़े होकर औरत की बाते सुन रहे थे जब औरत वहाँ से चली गई तो बच्ची ने पिता से पूछा पापा वो ओरत आपको इतनी गंदी बाते बोल रही थी आपने उसे जवाब क्यों नहीं दिया ये सुनकर पिता एक गंदा सा कप्रा लेकर आए और बेटी को पहनने को कहा कप्रा देख बेटी बोली ची इसमें से बदबु आ लिए मैं अपना साफ कप्रा छोड़कर इसे क्यों पहनू फिर पिता बोले बेटा जैसे तुम्हें गंदे कप्रे अपने साफ कप्रों के जगा नहीं पहन सकती वैसे ही मैं उस औरत की गंदी बाते अपने साफ जुबा पे नहीं ला सकता अगर कोई आपको बिना वज़े गंदे शब्द बोल रहा है तो आपको उन शब्दों को अपने साफ दिमाग पर असर करने नहीं देना चाहिए